गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स ये आपकी क्लास थर्ड की हिंदी की बुक है। मयूर पंख, चले स्टार्ट करते हैं इसका। एट चैप्टर है खिलौने मिट्टी के मतलब कि खिलौने मिट्टी मिट्टी के ये चैप्टर है आप सभी बच्चों के लिए। खिलौने के बारे में बताया गया है, उसके महत्व के बारे में बताया गया है कि मतलब जैसे जिस तरह इस दुनिया में बहुत तरीके के खिलौने होते हैं, उसी तरह अलग अलग बच्चे को अलग अलग तरीके के खिलौने पसंद होते हैं। और मान लीजिए कि इसमें बताया गया है कि अगर आपके दोस्त के पास कोई भी खिलौना ना हो तो आप उस सिचुएशन में क्या करेंगे? आप जब ये स्टोरी पढ़ेंगे और जब जानेंगे, तब आप वैसा ही कीजिएगा जिस तरह इस स्टोरी में बताया गया है कि खिलौनों के महत्व के बारे में बताया गया है, उसकी, उसके यूज़ के बारे में बताया गया है। चले स्टार्ट करते हैं। रविवार का दिन था। रविवार का दिन था, दिन है, सुबह का सुहावना मौसम है। आकाश में उड़ती चिड़िया उसे और भी सुंदर बना रही है। मतलब रविवार मीन्स मतलब कि जानते हो आप लोग रविवार मीन्स क्या होता है? संडे का दिन है और सुबह का सुहावना मौसम मतलब बहुत ज़्यादा मन को मोह लेने वाला मतलब मन को अच्छा लगने वाला मौसम है। और आसमान में, आकाश में सोता है, आसमान में उड़ती जो चिड़िया चिड़िया है उससे और भी सुंदर बना रही है। मतलब जो आसमान है, चिड़िया जो उड़ रही हैं, उससे आसमान और भी खूबसूरत लग रहा है। गांव के सभी लोग अपने अपने काम पर जा रहे हैं। छोटे छोटे बच्चे इकट्ठे होकर एक पेड़ के नीचे खेल रहे हैं। एक खिलौने वाला गीत गाता गांव की ओर आ रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं गांव में हर तरफ मतलब मौसम जो है वो काफ़ी सुहावना, बहुत ज़्यादा अच्छा लगने वाला मौसम है चारों तरफ। और गांव के जो लोग हैं वो अपने अपने काम पर जा रहे थे और छोटे बच्चे जो होते हैं वो इकट्ठा होकर किसी पेड़ के नीचे गेम खेल रहे होते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं। और एक खिलौने वाला गीत गाता मतलब गाना गाते हुए गांव की तरफ आ रहा होता है। देखिए यहाँ पर खिलौने वाला, खिलौने वाला जब आता है तो देखिए क्या, किस तरीके का वो सॉन्ग गा रहा है, क्या गाने गा रहा है। चलिए देखते हैं। बच्चे आओ बच्चे आओ, ऐसे तुम ना शोर मचाओ, मेरे पास है गुड्डे गुड़िया, देखो एक से एक है बढ़िया, कोई तीन न कोई पाँच का, मन मर्जी का तुम ले जाओ, बच्चे आओ बच्चे आओ, ऐसे तुम ना शोर मचाओ। मतलब कि जो खिलौने वाला होता है, वो इस तरह के गाने गाता है कि बच्चे आओ बच्चे आओ और तुम ऐसे तुम ना शोर मचाओ। मेरे पास गुड्डे भी हैं, गुड़िया भी हैं और एक से एक बढ़िया भी हैं और कोई तीन का भी नहीं है और कोई पाँच का भी नहीं है। जितने मतलब जितने मर्ज़ी का चाहो तुम उतने मर्ज़ी का ले जा सकते हो और बच्चे आओ बच्चे मतलब ऐसे गाना गाते हुए वो जा रहा था। सारे बच्चे गीत सुनकर खिलौने वाले की ओर दौड़ पड़ते हैं। मतलब कि जो सारे बच्चे होते हैं वो खिलौने वाले की तरफ़ ऐसे भागने लगते हैं, दौड़ने लगते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ सारे बच्चे और ये है खिलौने वाला। राम, देखो वहाँ है खिलौने वाला, वैभव, चलो सब वहीं चलते हैं। मतलब कि कोई इसमें से कोई बच्चा है, राम, वो कहता है, देखो वहाँ खिलौने वाला है। और फिर इसमें से वैभव जो होता है वो कहता है, चलो हम सब लोग वहीं चलते हैं। सभी बच्चे खिलौने वाले को घेर लेते हैं। मतलब कि यहाँ आप देख सकते हैं इस पिक्चर में जिस तरह बच्चे मतलब खिलौने वाले को घेर लिए हैं, इन्होंने घेरा है, उसी तरह बताया जा रहा है कि जब खिलौने वाला वहाँ आता रुकता है तो सारे बच्चे उसको घेर लेते हैं। खिलौने वाला अपनी टोकरी उतार कर ज़मीन पर रख लेता है। बच्चे अपनी पसंद का खिलौना टोकरी में ढूँढने लगते हैं। मतलब जो खिलौने वाला होता है वहाँ ये आप देख सकते हैं कि वो लाकर ज़मीन पर अपनी टोकरी रख देता है और बच्चे और उसमें से अपने मनपसंद के खिलौने ढूँढने लगते हैं। खिलौने वाला, देखो बच्चों, टोकरी में गुड्डे गुड़िया, हाथी, बंदर, शेर, भालू, डमरू, लट्टू, हवा में चलने वाली चरखी, रंग बिरंगे फूल तो मेरे पास है ही, एक खास खिलौना और भी मेरे पास है। मतलब जो खिलौने वाला था वो बच्चों से कहता है कि बच्चों, टोकरी में मेरे पास बहुत सारे खिलौने हैं, जिसमें से है गुड्डे हैं, गुड़िया हैं, हाथी है, बंदर है, शेर है, भालू है, लट्टू है, हवा है, मतलब हवा में चलने वाली, सॉरी, हवा में चलने वाली चरखी है और रंग बिरंगे फूल हैं, फ्लावर। यहाँ आप देख सकते हैं ये शेर है, ये गुड्डे गुड़िया हैं, ये भालू, ये हाथी है। तो बताता है और खिलौने वाला ये भी कहता है कि मेरे पास इन सब चीज़ों के अलावा एक ख़ास खिलौना भी है। तो सारे बच्चे, सभी बच्चे ज़ोर से चिल्लाते हुए, वह क्या है? खिलौने वाला बंदूक। मतलब कि सभी बच्चे ज़ोर से चिल्लाते हुए खिलौने वाले से पूछते हैं कि वह क्या चीज़ है जो आपके पास खास है। तो खिलौने वाला जो होता है वो कहता है बंदूक। क्या कहता है? बंदूक, मतलब कि गन।
गन के बारे में बताता है। चिंटू, ये बंदूक तो मैं ही लूँगा। अमन, तू क्या करेगा बंदूक का? सभी बच्चे हंस पड़ते हैं। मतलब चिंटू जो होता है वो कहता है कि ये बंदूक बंदूक तो मैं ही लूँगा, लेकिन उसमें से अमन जो होता है वो कहता है कि तुम ये बंदूक क्या करोगे? तो उसकी बात पे सारे बच्चे हंसने लगते हैं। चिंटू, अरे मैं कुछ नहीं करूँगा, जो करेगी सब बस ही बंदूक ही करेगी, मैं तो सिर्फ इसे चलाऊँगा। सभी बच्चे फिर हंस पड़ते हैं। मतलब कि चिंटू ऐसा बोलता है कि मतलब जब अमन इससे पूछता है कि तू क्या करेगा बंदूक का, तो चिंटू बताता है कि मैं बंदूक का कुछ नहीं करूँगा, मतलब बस बंदूक ही करेगी, जो भी करना रहेगा वो बंदूक करेगी, मैं तो बस बंदूक को चलाऊँगा। और फिर से चिंटू की बात सुनकर सारे बच्चे हंसने लगते हैं। अमन, बंदूक की आवाज़ सुनकर भागोगे तो नहीं? सभी बच्चे फिर हंस पड़ते हैं। मतलब अमन जो होता है वो चिंटू से कहता है कि बंदूक की बात, सॉरी, बंदूक की आवाज़ सुनकर भागोगे तो नहीं? तो सभी बच्चे उसकी बात से हंसने लगते हैं। चिंटू, मैं भागूंगा तो क्या तुम मुझे पकड़ पाओगे? बोलो। खिलौने वाला, बच्चों हंसी मजाक बाद में कर लेना, खिलौने लेने हैं तो बोलो। चिंटू, भैया इस बंदूक के पैसे बताओ। मतलब कि चिंटू जो होता है वो कहता है कि मैं भागूंगा तो क्या तुम मुझे पकड़ लोगे या पकड़ पाओगे, बोलो। तो खिलौने वाला फिर मतलब इनकी बातों को सुनता है, फिर उसके बाद बोलता है कि बच्चों हंसी मजाक तो ऐसे मतलब आप बाद में भी कर सकते हो, पहले ये बताओ, काम की बात ये है कि आप पहले बताइए कि खिलौने लेंगे आप लोग या नहीं। तो फिर चिंटू पूछता है कि भैया इस बंदूक के कितने पैसे हैं, आप पैसे बताइए, मतलब इस बंदूक के पैसे बताइए। तो ये जो स्टोरी है जो आपकी है खिलौने मिट्टी के, ये यहीं पे मतलब कंप्लीट नहीं हुई है। ये टू पैराग्राफ हमने रीड किया है। इतना आप लोग पहले रीड करें और अंडरस्टैंड करें, इसके बाद हम इसके आगे का जो पार्ट बचा हुआ है वो नेक्स्ट वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में हम आपको बताएंगे। तो इतना पहले आप लोग रीड करें, अंडरस्टैंड करें।